jawahar navodaya vidyalaya में Class 6 में एडमिशन के लिए जो 2024 में टेस्ट होने वाला है उसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। अभी jawahar navodaya vidyalaya के जब आप वेबसाइट पर जाएंगे, वेबसाइट का एड्रेस यहाँ आ रहा होगा, हम उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, आप वहाँ पर जाकर क्लिक करके वेबसाइट पर डायरेक्ट पहुँच सकते हैं। जब आप वेबसाइट को ओपन करेंगे तो उस पर सबसे ऊपर में ही एक पॉपअप है, उसी में सबसे ऊपर में लिखा हुआ आ रहा है click here to submit online application form for class 6 jawahar navodaya vidyalaya selection test 2024। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नेक्स्ट पेज खुलता है, उसमें बीच में कैंडिडेट कॉर्नर लिखा हुआ है, उसमें उसके नीचे में बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सबसे पहला ही ऑप्शन इसमें आ रहा है click here for class 6 registration 2024। इसी में जब आप कुछ नीचे जाएंगे ना तो फोर्थ पॉइंट जो फोर्थ जो ऑप्शन इसमें दिया हुआ है click here to view prospectus. Prospectus आप लोग निश्चित रूप से 29 पेजेस का ये प्रोस्पेक्टस है। हम आप लोगों को स्ट्रांगली रिकमेंड करेंगे कि प्रोस्पेक्टस को आप लोग डाउनलोड करके एक बार इस पूरे को ज़रूर पढ़ लें फॉर्म फिल करने से पहले ही, ताकि जो भी ज़रूरी जानकारी है आप लोग वो आप लोगों को इस प्रोस्पेक्टस से ही मिल जाएगी। उसके बाद चलते हैं, जब सबसे पहले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए, click here to click here for class 6 registration 2024, तो आपके सामने एक पेज खुलता है। इसी पर ऑनलाइन जो एप्लीकेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारे फील्ड्स हैं, एक एक पेज करके आपको भरना पड़ेगा। जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को हम बता बतला दे रहे हैं कि इसके लिए लास्ट डेट जो है वो अप्लाई करने का वो है 10 अगस्त 2023, मतलब इसी साल दस हज़ार दस अगस्त 2023 तक आप इस एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सामने में अभी एडमिट कार्ड और जो एक डेट ऑफ एग्जामिनेशन है या डिक्लेरेशन ऑफ जो रिजल्ट की रिजल्ट कब निकलेगा इसकी डेट यहाँ नहीं दी हुई है, लेकिन जो प्रोस्पेक्टस है उसमें इसके बारे में मेंशन किया हुआ है, वो आप लोग को हम बतला दे रहे हैं कि एडमिट कार्ड कब आएगा इसके बारे में नहीं बतलाया गया है। वो कहा गया है कि अभी बाद में बतलाया जाएगा, जब डाउनलोड होना होगा तब डेट उसकी बतला दी जाएगी। लेकिन रिजल्ट के बारे में, रिजल्ट से पहले एग्जामिनेशन डेट जो है, तो एग्जामिनेशन डेट में इसमें लिखा हुआ है कि ये एग्जाम जो होगा वो दो फेज़ में होगा, लोकेशन वाइज है। कुछ लोकेशन पर जो पहला फेज़ है एग्जामिनेशन का वो फोर्थ नवंबर दो हज़ार टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, चार नवंबर 2023 को दिन के साढ़े ग्यारह बजे से होगा। किस किस लोकेशन पर होगा ये यहाँ भी आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा होगा। और जो सेकेंड फेज होगा एग्जामिनेशन का वो ट्वेंटियथ जनवरी 2024, मतलब 20 जनवरी 2024 को साढ़े ग्यारह बजे से ये एग्जाम होगा। वो किस लोकेशन पर होगा, किस सेंटर पर होगा, मतलब किस स्टेट वाइज है वो दिया हुआ है, तो आप लोग यहाँ भी, तो ये लोकेशन वाइज दो फेज में कर दिया गया है इसको। कुछ लोकेशंस पर जो 4 नवंबर 2023 को एग्जाम होगा और कुछ लोकेशन पर 20 जनवरी 2024 को एग्जाम होगा। रिजल्ट के बारे में लिखा हुआ है, कोई फिक्स डेट तो नहीं दी गई है, लेकिन लिखा हुआ है कि मार्च या अप्रैल 2024 में इसका रिजल्ट जो है सो डिक्लेयर किया जाएगा। अभी तक की इतनी ही इन्फॉर्मेशन है कि एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, तो जिन भी बच्चों को navodaya में फॉर्म भरना है नेक्स्ट ईयर के लिए 2024-25 सेशन के लिए Class 6 के लिए, वो लोग अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यदि और भी कोई इन्फॉर्मेशन इसमें आती है तो उसको भी लेकर जल्दी ही हम आप लोगों के सामने आएंगे।